अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के बाद मस्जिद निर्माण भी जल्द शुरू होने की खबर आ रही है। मस्जिद के लिए मॉडल भी तय कर लिया गया है, जिसके पोस्टर भी धन्नीपुर के उस मजार पर लगा दिए गए हैं जहां की खाली जमीन पर मस्जिद का निर्माण होना है। नया मॉडल पहले से बिल्कुल अलग है, जो इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन ने तय किया है।
अयोध्या के धन्नीपुर में मैं इस वक्त जिस जगह पर मौजूद हूं वही प्लॉट निर्धारित है जहां पर मस्जिद का निर्माण होना है। लेकिन इस वक्त यहां पर आपको हम तस्वीर दिखाना चाहेंगे कि एक दरगाह है, इस दरगाह पर लोग आते रहते हैं, उनकी आस्था है तो यहाँ पर वो ज़रूर आते रहते हैं। लेकिन मस्जिद निर्माण की अगर बात करें तो यहाँ पर अभी कोई काम शुरू नहीं हुआ है। लोग फिर भी यहाँ पर आते हैं इस जगह पर अपनी आस्था को व्यक्त करने के लिए।
अभी तक तो कोई नहीं दिखाई पड़ा, लेकिन निर्माण होने की बात बराबर न्यूज़ में आती रहती है कि अब निर्माण शुरू होने वाला है, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है।
जी।
वैसे मैं सन चौहत्तर से यहीं से यहीं से बिलोंग कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे फादर यहीं सब इंस्पेक्टर थे पुलिस में, और तभी से उसके बाद मेरी शादी भी यहीं हो गई।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
मेरा आना जाना लगा रहा, लेकिन इस बीच जब से कोर्ट का फैसला आया है, यही था अब निर्माण होगा, अब होगा, लेकिन अभी तक कुछ स्टार्ट नहीं हुआ है।
तो केवल ये दरगाह यहाँ पर है, ये कितने सालों से इस जगह पर?
ये तो हम लोग जब आए हैं उसके बहुत पहले से है, अंग्रेज़ों के पीरियड से ये है दरगाह।
हम्म, हम्म।
ये शाकदा शाह रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार है और इनके बारे में जो हिस्ट्री है वो अंग्रेज़ों के पीरियड से है।
अच्छा,
यहाँ हम लोग आते हैं, हमारी आस्थाएं जुड़ी हैं इससे, हमारी मन्नतें पूरी होती हैं।
ये जो इंडो इस्लामिक कल्चरल सेंटर की स्थापना हुई, इससे कोई जानकारी आप लोग की, जुड़ाव किसी से, और कोई अभी उनके रिप्रेजेंटेटिव कभी यहाँ पर आते होंगे?
नहीं सर, हमारा कोई जुड़ाव सेंटर से नहीं है। मैं बस आता हूँ दो चार दिन के लिए, उसके बाद वापस चला जाता हूँ।
लेकिन जब भी आप यहाँ पर आते हैं तो इस जगह पर ज़रूर आते
हाँ, तो यहाँ ज़रूर दर्शन के लिए आते हैं।
स्थानीय लोगों का कहना है कि कमेटी से ही उन्हें जानकारी मिली कि मस्जिद का निर्माण अब नए मॉडल के तर्ज पर होगा, जो पहले से बिल्कुल अलग है। राम मंदिर से 25 किलोमीटर दूर अयोध्या के धन्नीपुर 4500 स्क्वायर मीटर के इस प्लॉट पर फिलहाल एक प्राचीन मजार है, जहां स्थानीय लोग आते रहते हैं। सब चाहते हैं कि अब मस्जिद का निर्माण भी जल्द हो जाए।
अपनी अपनी जगह रहे।
देखिए, सबसे पहले तो मैं माननीय उच्च न्यायालय का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने ये जगह दी और माननीय उत्तर प्रदेश सरकार ने, योगी जी ने जो किया है वो तो ठीक ही है, लेकिन फ़िलहाल अभी जो कार्य है वो कुछ भी यहाँ नहीं हुआ है। अब आप देख रहे होंगे, अपने कैमरामैन से कहिए कि घुमा के दिखाएं आपको, ना यहाँ गिट्टी दिखेगी, ना बालू दिखेगा, ना सीमेंट दिखेगा। ऐसी कोई चीज़ें नहीं है जिससे आपको लगे कि यहाँ निर्माण कार्य अभी फ़िलहाल शुरू हो सकता है। तो अभी हमें तो नहीं लगता है, फ़िलहाल कागज़ों पर ही है जो है, अभी इस तरह तो नहीं लगता है कि अभी कुछ चीज़ें होंगी यहाँ पे फ़िलहाल।
लेकिन ऐसी खबर सामने आ रही है कि ये देश की सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो बनाने की तैयारी है, सबसे भव्य मस्जिद और ऊंची मस्जिद बनाने की तैयारी, एक अपने आप में एक मॉडल होगा ये।
देखिए, सबसे पहले तो जो भी चीज़ें हैं बनने के लिए पहले तो सामग्री का इकट्ठा होना ज़रूरी है। कागज़ पे कह देने से या किसी के कहने से कोई चीज़ें नहीं होती हैं। भव्य बनेगी, कैसी बनेगी, कैसे कितना बनेगी, ये अभी कुछ नहीं है, लेकिन फ़िलहाल तो काम जब प्रोग्रेस पे आएगा तब पता चलेगा कितनी बनेगी। अभी तो कोई तैयारी ही नहीं है किसी की, ना गवर्नमेंट की है ना यहाँ के जो लोग हैं उनकी है। अभी कोई बातचीत ही आपस में नहीं हो रही, कॉम्बिनेशन ही नहीं है।
जी, आप भी यहाँ पर आती हैं, आप तो स्थानीय रहने वाली हैं, कितने हाँ। सालों से आप इस जगह को देख रही हैं, आती हैं यहाँ पर?
हाँ तो हम तो बहुत साल से रहते हैं, हमारा मायका भी यहीं है, पैदाइश यहीं है।
पैदाइश यहीं की है, हमारी मम्मी है।
तो ये दरगाह तब से है, बचपन से आपने देखा है?
बचपन से बहुत, हमारे बाप दादा भी।
अब सुनने में आ रहा है कि इस जगह पर जो मस्जिद बनेगी वो देश की जानी मानी और सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक होगी। आप, आपको लगता है कि जल्दी काम होना चाहिए?
हाँ, बहुत जल्दी होना चाहिए, अल्लाह पाक पूरा करे। बहुत खुश हैं हम लोग सुन के।
अयोध्या में जिस जगह पर मस्जिद का निर्माण होना है उस जगह पर हम मौजूद हैं और यहाँ पर फिलहाल जो मॉडल दिखता है वो कैसा दिखता है इसकी तस्वीर हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन के द्वारा लगाया हुआ मॉडल है और बहुत पहले का लगाया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दरगाह की पोजीशन है जो कि अभी है यहाँ पर फिलहाल मौजूद, और उसके चारों तरफ जिस तरह के कंस्ट्रक्शन होनी है उसका एक मॉडल यहाँ पर इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन जो कि ट्रस्ट की स्थापना की गई मस्जिद निर्माण के लिए, उसके द्वारा ये लगाई गई पुरानी।
फिलहाल इस प्लॉट पर केवल ये मजार और इसके चारों तरफ की गई फेसिंग के अलावा पुराने मॉडल के बोर्ड और मजार की दीवार पर लगाए गए नए मॉडल का पोस्टर भी दिखाई देता है। नए मॉडल में पांच मीनारों वाली एक विशाल मस्जिद को दिखाया गया है।
तो यहाँ के लोगों की भी यही जानकारी है कि इस बार के रमज़ान में निर्माण कार्य यहाँ पर मस्जिद का शुरू हो जाएगा और वो मस्जिद भी काफ़ी भव्य बनेगी। जो मॉडल हमने आपको शुरुआत में दिखाया, प्लॉट के शुरुआत में जो मॉडल इंडो इस्लामिक फाउंडेशन के द्वारा यहाँ पर लगाया गया, उस मॉडल में अब बदलाव है और अब अगला मॉडल क्या होने वाला है उसकी भी एक तस्वीर यहाँ पर लगाई गई है। वो तस्वीर हम अभी आपको दिखाएंगे। ये मज़ार तो काफ़ी पुरानी है, लेकिन मज़ार की दीवार पर एक यहाँ पर पोस्टर लगा दिया गया है जो कि नया पोस्टर है और इस पोस्टर में जो मॉडल दिखाई देता है उस मॉडल को हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, एक्सक्लूसिव तस्वीरें TV9 bharatvarsh पर हम इस मस्जिद की दिखा रहे हैं जो कि काफ़ी भव्य मस्जिद है। यहाँ पर इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन के द्वारा लिखा भी गया है कि एक मास्टरपीस इन द मेकिंग, यानी कि ये मस्जिद जो बनेगी वो एक मास्टरपीस होगी। मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ये नाम इसका होगा और किस तरह की मस्जिद होगी ये तस्वीर हम, मैं कहूँगा अपने कैमरा पर्सन कपिल से कि वो जूम करके दिखाएं। देखिए इस तरह का ये मॉडल होगा, मीनारें इसके ऊपर होंगी और कितने फ्लोर का बताया जा रहा है?
पाँच मीनार, पाँच मीनार।
पांच मीनार का, पांच मीनारों की ये मस्जिद होगी और कहा जा रहा है कि देश के सबसे बड़े मस्जिदों में से एक ये होने वाली है जो कि अयोध्या के धन्नीपुर में बनाई जाएगी इसी प्लॉट के ऊपर। तो स्थानीय लोग भी उम्मीद कर रहे हैं कि जल्द से जल्द इसका निर्माण शुरू हो जाए और उन्हें इस बात की खुशी भी है कि एक इस तरह का खूबसूरत मॉडल इसके लिए बनाया गया है। TV9 bharatvarsh के लिए कपिल बेदी के साथ अयोध्या से मैं अभिजीत ठाकुर।